saviour studies में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे थे हिस्ट्री, जिसमें हम लोग वैदिक सभ्यता तक पढ़ लिए थे और हिस्ट्री से संबंधित जो है और सारे वीडियो बनते रहेंगे, लेकिन आज हम लोग पढ़ेंगे Geography और Geography पर आज हम लोगों का पहला वीडियो होगा जो हमारे लिए Geography का एक इंट्रोडक्शन होगा। हम समझेंगे कि Geography क्या है और इससे संबंधित कुछ ऐसे विद्वान हैं, कुछ ऐसे विचार हैं जिनको हम आज समझेंगे। और आज का वीडियो हम लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो इसको बीच में स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरा लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि परीक्षा के दृष्टिकोण से और हमारी जानकारी के दृष्टिकोण से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। कम समय में अधिक से अधिक जानकारी हमें प्राप्त होगी, यही हमारा कोशिश है और इस तरीके से हम जो है कंटेंट रखे हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं भूगोल, मतलब Geography पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो बात हम करते हैं कि नॉर्मली अगर हम बात करें Geography की तो इसकी दो शाखाएं हैं, एक है भौतिक भूगोल और एक है मानव भूगोल। भौतिक भूगोल में हम पृथ्वी, पृथ्वी की उत्पत्ति, ग्रह नक्षत्र, सौरमंडल और ब्रह्मांड की बातें करते हैं, इसकी उत्पत्ति के विषय में बात करते हैं। वहीं अगर हम मानव भूगोल की बात करें तो मानव का कैसे आगमन होता है, किस किस प्रजातियों में मानव जो है बदलता जाता है, कौन कौन सी मनुष्य की प्रजातियां आईं और इस समय कौन सी प्रजाति से जो है हम लोग आए हुए हैं, जैसे होमोसेपियंस की बात करते हैं। और कई तरह के मानव पाए गए, जैसे कि क्रोमैग्नान मानव, निएंडरथल मानव, पीकिंग मानव। तो इस तरीके से ये सब चीज़ें जो है मानव भूगोल के अंतर्गत आती हैं। और अगर हम पृथ्वी की उत्पत्ति बात करें, भौतिक घटनाओं की बात करें, तो ये सब भौतिक भूगोल के अंतर्गत आते हैं। तो मेनली हम इसमें भौतिक भूगोल पढ़ेंगे, मानव भूगोल नहीं पढ़ेंगे, बहुत थोड़े अंश में पढ़ेंगे। और हम इसमें पढ़ेंगे मेनली भौतिक भूगोल, जिसमें हम वर्षा, पठार, चट्टान, नदी, देश और उनकी स्थिति, महाद्वीप और उनकी स्थितियां, खनिज, ये सब चीजें पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम यहाँ से। तो सबसे पहले जब हम कोई विषय पढ़ते हैं तो उसकी एक परिभाषा होती है। परिभाषा हमें ये बताती है कि जो चीज़ हम पढ़ रहे हैं इसका मतलब क्या है, क्या है जो विषय पढ़ रहे हैं। जैसे भूगोल पढ़ रहे हैं तो भूगोल किसे कहते हैं, क्या है भूगोल, क्यों पढ़ते हैं। तो एक छोटी सी परिभाषा हम यहाँ देख लेते हैं कि भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है। क्या है परिभाषा? कि भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव के रहने का स्थान है। ये परिभाषा आर्थर होम्स के द्वारा दी गई है। भूगोल की कई परिभाषाएं अगर हम बुक अगर खोलते हैं तो हम देखते हैं कि भूगोल की कई परिभाषाएं देखने को मिलती हैं, लेकिन सभी परिभाषाओं को यहाँ पढ़ा जाए ये संभव नहीं है। तो जो कुछ मुख्य परिभाषाएं हैं उन्हीं पर हम बात करेंगे। इसमें सबसे छोटी और सरल परिभाषा की अगर हम बात करें तो आर्थर होम्स की परिभाषा है, जो इस प्रकार है कि भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव के रहने का स्थान है। ठीक है, तो आर्थर होम ये कह रहे हैं कि भूगोल विषय के अंतर्गत हम पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन करते हैं जिसमें मानव का निवास है, जहां मानव रहता है, और प्रकृति और मानव के बीच का जो अंतर संबंध है उसके विषय में हम बात करते हैं, अध्ययन करते हैं। तो इस प्रकार हम समझते हैं भूगोल की परिभाषा जो दिए, दिए हुए हैं आर्थर होम्स। ठीक है, अब आगे की ओर हम बात करें तो हम देखेंगे कि इंडिया और यूनान ये दो ऐसे देश हैं जो प्राचीन काल से एक दूसरे के संपर्क में रहे हैं और दर्शन के क्षेत्र में, भूगोल के क्षेत्र में, गणित के क्षेत्र में दोनों देशों ने अपना बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया हुआ है। ठीक है, तो इसी क्रम में कुछ यूनानी विद्वान हैं और उनके कुछ अपने मत हैं, तो उन पर हम जो है बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं हिकेटियस की। हिकेटियस जो थे वो एक यूनानी विद्वान थे। हिकेटियस जो थे वो एक यूनानी विद्वान थे। तो हिकेटियस ने अपनी पुस्तक जेस पीरियोडस में भौगोलिक तथ्यों का क्रमबद्ध वर्णन किया। ठीक है, हिकेटियस सबसे पहले कौन विद्वान है? हिकेटियस हैं। और हिकेटियस ने अपनी पुस्तक जस पीरियोडस, जस पीरियोडस का मतलब यहां ये है पृथ्वी का वर्णन। इनकी पुस्तक कौन सी है? इनकी पुस्तक है जेस पीरियोडस। तो इसका मतलब होता है पृथ्वी का वर्णन। तो इस पुस्तक में इन्होंने भौगोलिक तत्वों का क्रमबद्ध वर्णन किया था। किसने? हिकेटियस ने। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं इरेटोस्थनीज को पढ़ेंगे, समझेंगे। लेकिन जो है हम हिकेटियस की अगर हम बात करें तो हिकेटियस को भूगोल का जनक कहा जाता है। ठीक है ना। तो आगे देखते हैं इरेटोस्थनीज। इरेटोस्थनीज सबसे पहले जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग किया। इरेटोस्थनीज जो एक यूनानी विद्वान थे और इन्होंने सबसे पहले जियोग्राफिका शब्द मतलब कि भूगोल, जियोग्राफिका का मतलब क्या है? भूगोल। तो सबसे पहले इरेटोस्थनीज ने जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग किया। तो भूगोल शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो हम बताएंगे कि भूगोल शब्द का सबसे पहले प्रयोग इरेटोस्थनीज ने किया। किस पुस्तक में?
पुस्तक कह रहे हैं इसमें ज्योग्राफिका में, ज्योग्राफिका का मतलब भूगोल शब्द से होता है। और इरेटोस्थनीज को भूभौतिकी का जनक कहा जाता है। जो इरेटोस्थनीज थे इन्हें भूभौतिकी का जनक कहा जाता है। तो एक पॉइंट हम समझ लिए कि भूभौतिकी का जनक कौन है, तो इरेटोस्थनीज है। तो इरेटोस्थनीज को भूभौतिकी का जनक किया कहा जाता है। और सबसे पहले भूगोल शब्द का इस्तेमाल किसने किया? इरेटोस्थनीज ने किया था। ठीक है, अब आगे हम बढ़ते हैं। एनेक्सिमेंडर। तो एनेक्सिमेंडर की अगर हम बात करें तो यहाँ हम देख रहे हैं कि एनेक्सिमेंडर एक ऐसा विद्वान था, एक ऐसा भूगोलवेत्ता था जिसने विश्व का मानचित्र मापक पर बनाया। यहाँ पर समझने वाली बात है मापक। तो मापक पर विश्व का मानचित्र मापक पर बनाने वाला जो सबसे पहला व्यक्ति था वो कौन था? एनेक्सिमेंडर था। अब मापक से क्या मतलब है कि जब हम मानचित्र बनाते हैं तो मानचित्र तो छोटा बनेगा, कागज पर बनेगा, तो कागज पे तो पूरे विश्व को रख नहीं सकते। तो यहाँ पर हम एक मानक तैयार करते हैं कि अगर हमें 100 किलोमीटर की दूरी दिखानी है तो वह सेंटीमीटर में कितना दिखाएंगे। जैसे कि 100 किलोमीटर अगर दिखाना है तो 10 मिलीमीटर इक्वल टू 100 किलोमीटर, इस तरीके से मानक तैयार करते हैं। उस मानक पर हम जो है मैप का जो है निर्माण करते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हम समझ लिए मापक। और मापक पर सबसे पहला व्यक्ति जिसने विश्व का मैप बनाया वो कौन था? एनेक्सिमेंडर था। एक और विद्वान आते हैं फ्रेडरिक रेटजल। और फ्रेडरिक रेटजल को मानव भूगोल का जनक कहा जाता है। और मानव भूगोल का जनक किसे कहा गया? फ्रेडरिक रेटजल को। और इनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक थी वो है एंथ्रोपोजियोग्राफी। एंथ्रोपोजियोग्राफी इनकी प्रसिद्ध पुस्तक थी। किसकी? फ्रेडरिक रेटजल की एंथ्रोपोजियोग्राफी इनकी पुस्तक थी। और किसके जनक कहे जाते हैं रेटजल महोदय? मानव भूगोल के जनक कहे जाते हैं। जैसा कि शुरू में हम लोग समझे हैं कि मानव भूगोल मतलब कि भूगोल की दो शाखाएं, एक भौतिक भूगोल और एक मानव भूगोल। ठीक है, तो ये समझ लिए हम मानव भूगोल। तो ये मुख्य बिंदुएं कुछ थी जिन्हें हम अब देखें, आगे देखते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि कलांतर में भूगोल में तीन विचारधाराएं सामने आई और ये तीनों विचारधाराएं अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं। ठीक है, तो यहां पर हम देख रहे हैं कि एक है निश्चित निश्चयवाद।
तीनों विचारधारा में जो पहला है हमारा वो है निश्चयवाद। तो निश्चयवाद में क्या कहा गया कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मानव को प्रकृति से कम शक्तिशाली माना गया। ये माना गया निश्चयवाद में कि जो प्रकृति है वह अधिक शक्तिशाली है और उसके तुलना में मनुष्य कम शक्तिशाली है। मतलब कि मनुष्य प्रकृति पर नियंत्रण नहीं पा सकता है, प्रकृति की शक्ति सर्वोपरि है और प्रकृति के आगे मनुष्य विवश हो सकता है। ठीक है, तो ये माना गया। और इसके जो समर्थक थे वो कौन-कौन थे, तो एक कार्ल रीटर थे, रेटजल थे और इन्हीं की शिष्या थी जो अमेरिका में रहती थी एनएल सेम्पुल थी, और हार्टिंगटन भी इसी मत के निश्चयवाद के जो है समर्थक थे। ठीक है, अब है संभववाद। तो संभववाद में मानव को अधिक महत्व दिया गया। ये कहा गया कि अगर मनुष्य चाहे तो प्रकृति पर अपना नियंत्रण प्राप्त कर सकता है। ठीक है, और कई सारे उदाहरण भी दिए गए, जैसे कि नदियों पर बांध बना लिया गया, बिजली उत्पन्न की जाने लगी, नए नए उपकरण बनाए जाने लगे। तो मनुष्य जो है कहीं ना कहीं जो है प्रकृति पर काबू पाते दिख रहा है। गर्मी के समय में अपने आप को शीतल करने के लिए, ठंडा करने के लिए कई सारे उपकरण, एसी है, पंखे हैं, उपकरणों को ढूंढ रहा है। तो कहीं ना कहीं जो प्राकृतिक नियम है उन नियमों को मनुष्य तोड़कर उन पर जो है विजय प्राप्त कर रहा है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि संभववाद में कि मनुष्य को सबसे अधिक महत्व दिया गया और ये कहा गया कि मनुष्य जो है प्रकृति से ज्यादा शक्तिशाली है। अब इसके समर्थक कौन है, तो समर्थक में हम बात कर लेते हैं जो सबसे प्रमुख विद्वान थे जो फ्रांस के थे, विडाल डी ला ब्लास और फेवरे। ये दो ऐसे विद्वान हैं, विडाल डी ला ब्लास और फेवरे, जो ये कहते हैं कि मनुष्य प्रकृति से अधिक शक्तिशाली है और इनकी इस विचारधारा को संभववाद के नाम से जाना गया। ठीक है, अब है नव निश्चयवाद। तो नव निश्चयवाद में दोनों को नकारा गया, कहा गया कि निश्चयवाद भी सही नहीं है, संभववाद भी सही नहीं है। तो सही क्या है, तो इन लोगों ने क्या किया कि नव निश्चयवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किया और नव निश्चयवाद में यह कहा गया कि मनुष्य भी शक्तिशाली है और प्रकृति भी शक्तिशाली है। और इसमें मनुष्य की जो तुलना की गई वो कहा गया कि वह चौराहे पर खड़े किसी एक गार्ड की तरह है, ट्रैफिक पुलिस की तरह है, जो कि यातायात को नियंत्रित कर सकता है लेकिन उसे रोक नहीं सकता है। यातायात को थोड़े देर के लिए मोड़ सकता है लेकिन उन्हें रोक नहीं सकता है। उसी प्रकार जो मनुष्य है वह प्रकृति के ऊपर काबू नहीं पा सकता, बल्कि उसमें थोड़ा बहुत परिवर्तन कर सकता है, अनुकूलन कर सकता है, लेकिन प्रकृति को मनुष्य नकार नहीं सकता है। मनुष्य भी शक्तिशाली है और मनुष्य के साथ साथ प्रकृति की भी अपनी क्षमताएं हैं। जैसे कि कई सारे ऐसे घटनाएं हो जाएं, भूस्खलन हो जाए, जो है आकस्मिक कोई प्राकृतिक घटना हो जाए, हमें जानकारी ही नहीं है कि ऐसी कोई घटना होगी, तो प्रकृति की शक्ति है, वहां मनुष्य लाचार हो जाएगा। कोई ऐसा वायरस आ जाए, कोई ऐसी महामारी आ जाए जिसमें हम ये न समझ पाए कि इसकी सही दवा क्या है और लोग मरने लगे। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि प्रकृति भी कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत ही शक्तिशाली है। और तो इसमें हम देख रहे हैं नवनिश्चयवाद में कि प्रकृति और मानव दोनों को महत्व दिया गया, ठीक है। और इसके जो समर्थक हैं, इस सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं, वो हैं ग्रिफिथ टेलर, ठीक है। तो इस तरीके से ये भूगोल का छोटा सा परिचय रहा। इस पर और सारे कंटेंट बनेंगे, बेहतर कंटेंट बनेंगे। आज हमारा ये जो है परिचय रहा है। तो इसमें कौन-कौन सी चीजें हम देख लिए हैं। सबसे पहले हम देखें हिकेटियस ने क्या किया कि सबसे पहले अपनी पुस्तक जस पीरियोडस में भौगोलिक तत्वों को क्रमबद्ध करने का काम किया और हिकेटियस को जो है भूगोल का जनक कहा जाता है। इसी क्रम में हम देखते हैं इरेटोस्थनीज को। तो सबसे पहले भूगोल शब्द का प्रयोग किसने किया? इरेटोस्थनीज ने किया। इरेटोस्थनीज ने किया। तो किस रूप में किया? जियोग्राफिका। उन्होंने सीधे भूगोल शब्द न बोल करके कौन सा शब्द बोला था? जियोग्राफिका बोला था, जिसका मतलब कि भूगोल हुआ, ठीक है। और इरेटोस्थनीज को भूभौतिकी का जनक कहा जाता है। इसी तरीके से हम देखते हैं एनेक्सिमेंडर को। तो एनेक्सिमेंडर एक ऐसा व्यक्ति था जिन्होंने विश्व का मानचित्र मापक पर बनाया था। मापक भी समझ लिए थे कि मापक पर मानचित्र बनाने का मतलब क्या है। पहले मानक तैयार करेंगे कि कितनी दूरी को कितनी दूरी से दिखाएंगे, किलोमीटर में है तो उसको मिलीमीटर में कैसे दिखाएंगे, तो ये मतलब होता है मापक का। और ये भी बात समझ लिए थे कि मुख्यतः भूगोल की दो शाखाएं हैं। तो भूगोल की दो शाखाएं कौन-कौन सी हैं? तो एक है भौतिक भूगोल और एक है मानव भूगोल। तो मानव भूगोल के जनक कौन है? फ्रेडरिक रेटजल हैं। और उन्होंने मानव भूगोल पर जो पुस्तक लिखी थी उसका नाम है एंथ्रोपोजियोग्राफी, ठीक है। फिर देखते हैं कि बाद में चल करके भूगोल से संबंधित कुछ विचारधाराएं सामने आती हैं, तो उनमें तीन सिद्धांत दिखाई देते हैं। वो कौन कौन से हैं? तो एक है निश्चयवाद है, एक संभववाद है और एक है नवनिश्चयवाद है। निश्चयवाद में ये कहा गया कि प्रकृति शक्तिशाली है, मनुष्य उसके अधीन है। असंभववाद में ये कहा गया कि मनुष्य शक्तिशाली है और प्रकृति उसके आगे अधीन है, प्रकृति पर मनुष्य विजय प्राप्त कर सकता है, ठीक है। और नव निश्चयवाद में दोनों को महत्व दिया गया, एक संतुलित सिद्धांत प्रस्तुत किया गया और कहा गया कि मनुष्य भी शक्तिशाली है लेकिन उसके साथ साथ प्रकृति भी शक्तिशाली है। तो आज भूगोल का परिचय हम लोगों का रहा है, आगे और भी तरीके से पढ़ेंगे और नए-नए विषयों पर हम चर्चा करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।